Hello students, welcome back. Name से पता लग गया होगा HCF of three numbers by long division method. इससे last class में हमने HCF क्या होता है और इसके तीन method prime factorization, common division and long division. ये तीनों देखे थे, जिसे वो वीडियो देखनी है, description में link मिल जाएगा. तो मैंने उस वीडियो में कहा था, last में, कि अब हम three numbers का long division method से HCF निकालना सीखेंगे. तो इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि हमारे पास अगर तीन number हो, दो number का तो easily निकल जाता है long division method से, लेकिन अगर तीन number हो, तो कैसे निकालते हैं? प्राइम फेक्टरिजेशन method और common division वो दोनों तो easy हैं, हम long division से देखते हैं. So here is the question, find HCF of 36, 126 and 162 by long division method. यह हमारे पास तीन number given है, हमें इनका HCF निकालना है long division method से. तो ध्यान से सुनना easy तरीका बताती हूं, वैसे तो हम किसी को भी किसी से भी divide कर सकते हैं, इन में से हमें तीनो numbers में से किसी 2 को select करना होता है और फिर divide करना होता है. तो आसान तरीका मुझे जो लगता है वो क्या है? तीनों में से जो सबसे पहले सबसी बड़ी term लग रही है ना तो में उसको अंदर लिख लो. 162 यहाँ पर हमारी सबसे बड़ी है और जो smallest लग रही है उसको बाहर लिख लो means 36 और 126 को अभी थोड़ी देर के लिए भूल जाओ. 36 से हमें 162 को डिवाइड करना है तो पहले हम रफ में multiply करके देख लेते हैं भई. 36 को किस से multiply करें कि 162 यह उससे कुछ छोटा मोटा आ जाए? 4 से करके देखते हैं 6, 4 जा 24, 4, 3, 12, 13, 14, 144. 36 को 5 से करके देखते हैं 6, 5, 3, 15, 16, 17, 18. 180 बढ़ा है तो उससे छोटा 144 ही होगा, 144, कितने पर आ रहा है? 4 पे. अभी नहीं हम माइनस कर लेंगे, 12 में से 4 गया, 8, 5 में से 4 गया, 1. यहां पे 18 आ गया, मतलब हमारा कुछ न कुछ remainder बच गया. अब हम जानते हैं, long division method में एक और बनाते हैं, divide का sign, इसके अंदर इसको लिखेंगे 36 को, अब 18 के table में तो हमें पता ही है, 18 टूजा 36 होता है. यहां पे यह पुरा-पुरा 0 आ गया, means, number 36 और 162, इनका क्या निकल के आया, HCF 18, तो हम एक line तो लिख सकते हैं, कि HCF of 36 and 162 is 18, अब question न, हमारा वैसे यहीं पे खतम हो चुका है, क्योंकि अगर question में बोले कि 3 का निकाल के दिखाओ, तो समझ जाओ, जो starting में 2 का करके आया है वही answer होता है, लेकिन ऐसे तो हम छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि तीसरा number क्यों दिया है, उन्होंने बेवकुफ तो हो है नहीं, तो हमें क्या करना है, उसको भी show करके दिखाना है, क्या करेंगे, जो हमारा HCF निकल के आया है, इन दोनों numbers का, उससे हम third वाले को divide कर देंग तो 18 इस बार हम बाहर रखेंगे, और अंदर जो number रह गया था हमारा means 126 रखेंगे, तो अब हम यहां rough में करके देख लेते हैं, 18 को 6 से कर लेते हैं पहले, 6 8 जा 48, 6 बंजा 6, and 4, 10, 108, 18 को 7 से कर लेते हैं, 7 8 जा 56, 7 बंजा 7, 12, 126, तो 18 को 7 से multiply करके पूरा पूरा आ रहा ह 6 मतलब यहां पर यह माइनस करके 0 बच रहा है, तो यह तो मैंने पहले ही बताया था कि जब हम 2 को कर लेते हैं, तो यही वाला answer होता है, it means hcf of 18 and 126 is also 18, तो इन दोनों का भी 18 आ गया, it means जो हमारा तीनों नुमबर का hcf होगा न, वो 18 ही होगा, तो हम लिख देंगे hcf of 18 sorry hcf of 36, 126 and 162 is 18, इन तीनों का hcf हमारा 18 आया है, एक बार फिर से समझ लेते हैं, सबसे पहले हमें क्या करना होता है, जो तीन नंबर दिया है, सबसे पहले सबसे बड़ा वाला सोच लो, और सबसे छोटा वाला देख लो, सबसे बड़े वाले को हमें अंदर रखना होता ह है, छोटे वाले को बाहर और simple उसको long division से divide कर देना है, फिर जो हमारा hcf आएगा, मन में देख लो कि हाँ, यही हमारा answer है, अब इसको हमें third वाले से करके दिखाना होता है, बस divide, यह सर्फ दिखाने की बात है, वैसे answer हमारा यही होता है हमेशा, जब भी निकालना होगा hc अब निकालना है long division methods है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें देखना है, तीनों में सबसे बड़ा कौन सा है, largest number, दिख रहा है मुझे 280 है, और सबसे छोटा कौन सा है, 168 इसको बाहर रख लेते हैं, वैसे हम किसी को भी रख सकते हैं, अगर हम 224 को रखे तो कोई गल्त न उटा गाएंगे, इन्हें माइनस करेंगे, 10 में से 8 गए, 2, 7 में से 6 गए, 1, और 1 में से 1 गया, 112 अब यहां पर अगें हम divide का sign बनाएंगे, 168 इसको अंदर लिखेंगे, 112 बंजा, 112 फिर से माइनस करेंगे, 8 में से 2 गए, 6, 6 में से 1 गया, 56 आ गया, अगें यहां पर वारा है पूरा पूरा तो 56 तूजा 112 माइनस करेंगे 0 आंसर मतलब हमारा 56 आंसर आ गया अब समझ लो तीनों का आंसर यही होगा means 56 ही HCF होगा लेकिन हमें क्योंकि करके दिखाना है तो पहले हम लिखेंगे HCF of 168 and 280 is 56 now 56 को डिवाइड करेंगे 224 को डिवाइड करेंगे 56 से जो नमबर हमारा रह गया था था न 224 अब इसको डिवाइड कर लेंगे 56 से तो और रफ में करके देखते हैं 56, 3, 6, 3, 18, 5, 3, 15 and 1, 168 56, 4, 6, 4, 24, 5, 4, 20, 21, 22 पूरा पूरा कट रहा है 24 56, 4, 224 यहाँ पे 0 आगया माइनस करके मतलब देखा इसमें भी 56 आगया तो हम एक और लाइन लिखेंगे HCF of 56 and 224 is 56 it means जो तीनो नमबर का HCF होगा वो भी हमारा क्या हो जाएगा 56 तो हम लिख देंगे HCF of 168, 224 and 280 is 56 इसी तरीके से हमें तीन नमबर का long division method से HCF find out करना होता है so I hope बच्चो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा किसी भी तरह की queries हों तो आप comment section में पूर्च सकते हैं अब हम next video में मिलेंगे, next video में LCM का सीखेंगे हम की LCM किस तरीके से करते हैं, किन method से करते हैं